बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने पिछले लेक्चर में अदर एसेट प्राइसेस में से दो चैनल्स डिस्कस किए, जिनमें एक था एक्सचेंज रेट चैनल और एक था टोबिन्स क्यू चैनल। अब हम अदर एसेट प्राइसेस के अंदर इस लेक्चर में एक और चैनल डिस्कस करना चाहेंगे जो कि है तो अदर एसेट प्राइस चैनल, लेकिन इसका मैकेनिज्म थोड़ा सा डिफरेंट है, यानी कि ब्रिजिंग वेरिएबल उन पहले वाले दो asset other asset price channel से थोड़े डिफरेंट हैं। कुछ कॉमन होते हैं लेकिन कुछ डिफरेंट होता है, ये याद रखें। इनिशियल वेरिएबल एक ही है हर चैनल में, इंटरेस्ट रेट। एंड वेरिएबल एक ही है हर चैनल में, एग्रीगेट डिमांड। ट्रांसमिशन चैनल में हम क्या करते हैं कि जो बीच में वेरिएबल्स आते हैं वो जैसे जैसे वेरिएबल बदलते हैं एक नया ट्रांसमिशन चैनल आ जाता है। तो इसका मतलब यह है कि इनिशियली हमने इंटरेस्ट रेट चैनल पढ़ा जो कि लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट के थ्रू इफेक्ट करता है, एक्सचेंज रेट चैनल पढ़ा जो एक्सचेंज रेट से नेट एक्सपोर्ट्स के थ्रू एग्रीगेट डिमांड को इफेक्ट करता है, टोबिन्स क्यू चैनल पढ़ा जो प्राइस ऑफ स्टॉक्स की वजह से क्यू चेंज होता है और उसकी वजह से इन्वेस्टमेंट और एग्रीगेट डिमांड चेंज होती है। अब अदर एसेट प्राइस चैनल में हम एक और चैनल पढ़ते हैं जिसे कहते हैं वेल्थ चैनल। और वेल्थ चैनल के लिए इंपॉर्टेंट है कि हम Wealth Effect को समझें। आपको पता है कि जो कंज्यूमर्स होते हैं, यानी कि जो सारिफीन लोग जो कंजम्पशन का डिसीजन करने वाले हैं, जो एक्सपेंडिचर्स करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज के ऊपर, उनकी वेल्थ जो है उनके कंजम्पशन का एक इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट होता है। और अगर स्पेशली आप नॉन ड्यूरेबल गुड्स को ले लें, क्योंकि ड्यूरेबल गुड्स जो हैं वो अक्सर क्रेडिट पे होते हैं, उसका मैकेनिज्म इन्वेस्टमेंट की तरह है, वो हम क्यू के अंदर पढ़ चुके हैं क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट की तरह है, या लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट के चैनल से भी हम पढ़ चुके हैं। अब हम बात करते हैं नॉन ड्यूरेबल गुड्स की कंजम्पशन। तो जब वेल्थ ज्यादा हो तो कंजम्पशन ज्यादा होता है, होगा ड्यूरेबल्स का भी ज्यादा, नॉन ड्यूरेबल का भी, लेकिन ये चैनल नॉन ड्यूरेबल कंजम्पशन पे फोकस करेगा। अच्छा, अब इस चैनल की बेस जो है वो मोडिग्लियानी की एक थ्योरी है कंजम्पशन की, जिसे हम कहते हैं life cycle theory of consumption. और जो life cycle theory of consumption है उसके मुताबिक कंजम्पशन स्मूथ होता है, यानी कि आपकी जिंदगी के साथ लाइफ साइकिल जो है आपकी जिंदगी का, उसके साथ इनकम का पैटर्न चेंज होता रहता है। जब लोग स्टूडेंट लाइफ से फ्री होते हैं तो हो सकता है अनएम्प्लॉयड हो, तो उनकी अर्न्ड इनकम नहीं होती। वो जॉब स्टार्ट करते हैं, इनकम कम होती है, वो फिर अपने कैरियर में एक्सपीरियंस लेते जाते हैं, उनकी सैलरी बढ़ती जाती है, उनकी अर्निंग्स बढ़ती हैं, वो रिटायर हो जाते हैं, उनकी इनकम ख़त्म हो जाती है या कम हो जाती है, पेंशन की फॉर्म में मिल सकती है लेकिन कम हो जाती है। इसका मतलब यह है कि लाइफ साइकिल के साथ इनकम का पैटर्न चेंज होता रहता है, लेकिन मोडिग्लियानी की थ्योरी कहती है कि कंजम्पशन का पैटर्न चेंज नहीं होता, लोग अपने कंजम्पशन को स्मूथ करते हैं।
अपनी कंजम्पशन को स्मूथ करें, करते हैं। अब इसका मतलब ये है कि जब आपकी इकानमी में लोगों की वेल्थ चेंज हो जाएगी, मसलन किसी बंदे की वेल्थ चेंज हो जाती है, और वेल्थ चेंज होने का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल किसी को अपने पेरेंट्स की तरफ से एक अमाउंट मिल जाती है, फॉर एग्जांपल ये एक है, उसकी वेल्थ चेंज हो गई, ये इनकम नहीं है, ये सैलरी नहीं है, ये वेज नहीं है, ये वेल्थ का चेंज है। जब वेल्थ चेंज हो गई तो लाइफ साइकिल थ्योरी के मुताबिक वो बंदा इस वेल्थ को जो अभी उसे ज़्यादा मिली, इसको अपनी लाइफ में डिवाइड करेगा और उसके अकॉर्डिंगली अपना कंजम्पशन इंक्रीज कर देगा। तो इसका मतलब ये है कि रिजल्ट एक ही है, वेल्थ बढ़े तो कंजम्पशन बढ़ता है, वेल्थ बढ़े तो कंजम्पशन बढ़ता है। बेशक वेल्थ आज ज्यादा बढ़ गई अचानक, लेकिन जरूरी नहीं कि उतना ही कंजम्पशन आज बढ़ जाए। कंजम्पशन पूरी जिंदगी में थोड़ा बेहतर हो सकता है, लेकिन बढ़ेगा सही। ये है Wealth Effect. अब आपको पता है कि जो किसी भी बंदे की वेल्थ होती है, या जिसे हम लाइफ के रिसोर्सेज, लाइफ टाइम रिसोर्सेज कहते हैं, उसके अंदर वेल्थ के डिफरेंट फॉर्म्स हो सकती हैं। जैसे मनी भी वेल्थ है, जैसे बॉन्ड्स भी वेल्थ हैं, जैसे स्टॉक्स भी वेल्थ हैं। तो इसका मतलब है कि फाइनेंशियल एसेट्स वेल्थ होते हैं, और उसके अंदर स्पेशली स्टॉक्स को अगर हम ले लें तो हम अभी पहले पढ़ चुके हैं पिछले लेक्चर में कि जब Monetary Policy चेंज होती है तो स्टॉक्स की प्राइसेस चेंज हो जाती हैं। तो इसका मतलब यह है कि अगर स्टॉक की प्राइसेस चेंज हो जाती हैं तो वेल्थ चेंज हो जाती है, और वेल्थ चेंज हो तो नॉन ड्यूरेबल गुड्स की कंजम्पशन चेंज हो जाती है। इसका मतलब यह है कि नॉन ड्यूरेबल गुड्स जो हैं उनका कंजम्पशन चूंकि एग्रीगेट डिमांड का एक पार्ट है, तो अल्टीमेटली एग्रीगेट डिमांड चेंज हो जाती है। ये बेसिकली इसका मैकेनिज्म है, और इसको हम इस इन एरोस के साथ शो करते हैं कि सपोज Monetary Policy एक्सपेंशनरी हो गई, लूज हो गई, जिसका मतलब है नॉमिनल इंटरेस्ट रेट कम हुआ, लेकिन अगर एक्सपेक्टेशंस इन्फ्लेशन की जो है हम उनको गिवन अस्यूम करें तो रियल इंटरेस्ट रेट भी कम हो गया। यानी कि आप यूं समझ लें कि रियल इंटरेस्ट रेट चूंकि nominal interest rate minus expected inflation होता है, तो अगर एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन जीरो हो जाए तो रियल इंटरेस्ट रेट और नॉमिनल इंटरेस्ट रेट इक्वल हो गए। तो इसका मतलब है रियल इंटरेस्ट रेट कम हुआ। हमें पता है, पिछले लेक्चर में हमने सीखा है कि रियल इंटरेस्ट रेट कम होने का मतलब यह है कि लोगों के बॉन्ड्स के ऊपर रिटर्न कम हो गया है, तो लोगों के नज़दीक बॉन्ड की डिमांड कम हो जाएगी। जब बॉन्ड की डिमांड कम होगी तो अल्टरनेट एसेट्स में लोग इन्वेस्ट करेंगे जो कि स्टॉक्स हैं, तो प्राइस ऑफ स्टॉक बढ़ जाएगी। और चूंकि प्राइस ऑफ स्टॉक बढ़ने का मतलब यह है कि ये लोगों की वेल्थ है, तो वेल्थ बढ़ने का मतलब ये है कि अब लोगों का नॉन ड्यूरेबल गुड्स का कंजम्पशन बढ़ जाएगा, और चूंकि ये कंजम्पशन एग्रीगेट डिमांड का पार्ट है तो इसका मतलब है एग्रीगेट डिमांड इंक्रीज हो जाएगी। तो अब आपने देखा कि हर नए चैनल में एक नया ब्रिजिंग वेरिएबल होता है, वो यहां पे कौन सा है? यहां पे वेल्थ है।
इससे पहले वेल्थ कहीं बीच में नहीं आई थी। अच्छा, अब एक पॉइंट याद रखें कि हमने एक तरफ टोबिन्स क्यू चैनल पढ़ लिया, एक तरफ हमने वेल्थ चैनल पढ़ लिया, ये दोनों के दोनों हाउसिंग इन्वेस्टमेंट के ऊपर भी अप्लाई होते हैं। अब याद रखें हाउसिंग इन्वेस्टमेंट भी है और हाउसिंग कंजम्पशन भी है। चूंकि ये एक बंदे को लॉन्ग रन में एक सेफ एसेट है हाउस, तो लॉन्ग रन में ये एक रिटर्न भी देता है और एक सेफ्टी भी देता है, तो हम इसे कहते हैं ये इन्वेस्टमेंट है। जबकि दूसरी तरफ ये रिहाइश की सर्विस देता है तो ये कंजम्पशन भी हुआ। तो हम टोबिन्स क्यू चैनल और वेल्थ चैनल उन दोनों को अब अप्लाई करेंगे हाउसिंग के ऊपर। और याद रखना housing is also part of wealth, जबकि दूसरी तरफ हाउसिंग चूंकि वेल्थ का पार्ट है तो इसका मतलब है हाउसिंग की प्राइसेस, हाउस की प्राइसेस चेंज होने से वेल्थ चेंज हो जाएगी, तो वेल्थ चैनल रोल प्ले करेगा। और दूसरी तरफ अगर घर की वैल्यू बढ़ जाए, घर बनाने का कॉस्ट उतना ना हो, मसलन एक घर जो है वो सौ रुपए में बनता है, अब सौ रुपए से मुराद आप इसे हंड्रेड मिलियन कह लें फॉर एग्जांपल, पॉइंट मेरा ये है कि हंड्रेड थाउजेंड कह लें, आप नंबर सिंपल रखने के लिए मैं हंड्रेड कर रहा हूं, तो हंड्रेड में कॉस्ट करता है और वन हंड्रेड टेन में बिकता है। तो अगर वो घर वन हंड्रेड ट्वेंटी में बिकना शुरू हो जाए जबकि उसका कॉस्ट वन हंड्रेड टेन ही रहे, तो हम कहेंगे कि उसकी वैल्यू बढ़ गई है घर की, जबकि उसका रिप्लेसमेंट कॉस्ट पुराना ही है, तो घर का क्यू बढ़ जाएगा, जिसे हमने टोबिन्स क्यू कहा था कि मार्केट वैल्यू एसेट की बढ़ गई, उस एसेट का रिप्लेसमेंट कॉस्ट पहले जितना है या कम उसके मुकाबले में नहीं बढ़ा, इसका मतलब है क्यू बढ़ जाएगा, और जिसका क्यू बढ़ता है उसमें लोग इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर देते हैं। तो ये दो चैनल्स हैं, या वेल्थ बढ़ गई हाउसिंग की तो कंजम्पशन बढ़ जाएगा, और हाउसिंग का क्यू बढ़ गया तो हाउसिंग में इन्वेस्टमेंट बढ़ जाएगी, दोनों वजह से एग्रीगेट डिमांड इंक्रीज हो जाएगी। इस चीज को हम ये ट्रांसमिशन चैनल को लिखने का एक ये तरीका भी है, क्या कि इंटरेस्ट रेट चेंज हुआ, इंटरेस्ट रेट चेंज होने से Q for housing housing change हो गया और हाउसिंग वेल्थ भी चेंज हो गई। फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट रेट कम हुआ अगर, तो इंटरेस्ट रेट कम होने की वजह से हाउसिंग वेल्थ, क्योंकि हाउस की प्राइसेस इंक्रीज होंगी, इंटरेस्ट रेट कम होने से लोग ज़्यादा घरों की डिमांड करेंगे क्योंकि कॉस्ट ऑफ बारोइंग कम हो गया है, तो इसका मतलब यह है कि हाउसिंग का वेल्थ भी इंक्रीज हो गई, हाउसिंग का क्यू भी इंक्रीज हो गया। तो हाउसिंग का क्यू इंक्रीज होने की वजह से जो लोग घरों में इन्वेस्टमेंट करते हैं वो हाउसिंग इन्वेस्टमेंट बढ़ा देंगे, और हाउसिंग वेल्थ बढ़ने की वजह से जो लोग हाउसिंग को एज एन एसेट लेते हैं वो अपना उसका कंजम्पशन बढ़ा देंगे हाउसिंग का। दोनों का नेट रिजल्ट एक ही होगा, एग्रीगेट डिमांड इंक्रीज होगी, क्योंकि कंजम्पशन भी एग्रीगेट डिमांड का ही पार्ट है और इन्वेस्टमेंट है, चाहे वो इन्वेस्टमेंट हाउसिंग इन्वेस्टमेंट हो, चाहे वो जो है वो फैक्ट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट हो, इन्वेस्टमेंट किसी भी तरह की हो, वो इन्वेस्टमेंट एग्रीगेट डिमांड का पार्ट होती है, बशर्ते कि वो रियल इन्वेस्टमेंट। तो यूं एग्रीगेट डिमांड इंक्रीज होगी। तो ये हमने अदर एसेट प्राइस चैनल्स को कंप्लीट कर लिया कि कैसे इंटरेस्ट रेट एग्रीगेट डिमांड को इफेक्ट करता है थ्रू अदर प्राइसेस, यानी कि through prices of other assets other than bond. Thank you.